आपका अद्धिक्ष महदे आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस सीरियस इशू पे पहली बार ये सदन में आये हैं जिनोंने पिछले सत्तर सालों में ये प्रस्ण के लिए लड़ाई की जितने भी सेनिकों ने अपनी जान गवाई मुझे लगता हमारा योगदान काफी नहीं है इसे समर्थन देने के लिए मुझे लगता है सबसे जादा योगदान अगर किसी का है तो पिछले सत्तर सालों के लिए ये प्रस्ण पे जितने सेनिकों ने जवानों ने वो बॉर्डर पे अपनी जवान सहीद हुए ये उनका क्रेडिट है उनका सब अधिकार है कोई पार्टी कोई पत्स किसी के भी हक में ये नहीं जाता है ये इंसानियत के हक में जाता है मुझे लगता है एक युवा के नाते और एक एक देश की नागरिक होने के नाते में आप लोग को मेरी फीलिंग्स बताना चाहूंगी कि जब से कल राज्य सभा में ये निरने हुआ तो सोना मुश्कील था कि कब हम जाके ये बिल का समर्तन करेंगे कि हमें इस बिल में हमारा योगदान कैसे रहेगा आज मुझे लगता है आजादी के बाद जो सबसे बड़ा दिन होगा 15 अगस को आने के लिए शायद और 8-10 दिन बाकी है तो मुझे लगता है ये सही आजादी आज होगी और आज बिल पास होने के नाते होगी और मुझे लगता है कि जब हम कश्मीर घुमने जाते हैं तो कश्मीर के लोग हमें पूछते हैं आप भारत से हो अगर वो भारत का अंग होता आज तक अगर वहाँ के लोग हमें अपना अंग मानते भारत को अपना अंग मानते तो वो कभी हमसे ये प्रस्त नहीं पूछते कि आप भारत से हो, कि आप कहीं और से हो, अगर उने इंडिया से हो, तो मुझे ऐसा लगता है, आज के बार, जम्मू कश्मीर, मेर तू मिनिस अंडी, अरे नाक तिल सू, मेर ओपोजिशन पाटी लोंदा रहा, नेन कुड़ा ओपोजिशन इंडिपेंडनन उनना, नेन सपोर तू मिनिस अंडी, और जब जम्मू कश्मीर में हम जाते हैं, जब जम्मू कश्मीर में जाते हैं, तो वहां की परिस्तिती, वहां पे रेस्ट्रोइन, वहां पे धाबे, वहां का खाना, वहां का रहना सेना, और वहां की गरीबी जब देखते हैं, तो ऐसा कभी महसूस नह और आज मैं अमिशा जी से आपका अभिनंदन करना चाहूंगी मोधी जब स्पीच बोलते थे भासन बोलते थे कि मेरी 56 इंस की ठाती है और आज रियल माने में दिखा गया कि 56 किसे बोलते हैं पहले सेशन में पहले सेशन में लाकर सभी लोगों के सामने एक सुन्दर का है जब तक सूरज चान रहेगा कश्मीर हिंदुस्तान का अंग रहेगा और अमिशा जी और मोधी जी आपका नाम हर दिल में हर जुबान में रहेगा इसे कोई खतम नहीं कर सकता और इस बिल को समर्चन करने के लिए मैं यहां खड़ी हूँ और सभी सदेश्यों से भी जिन्हों ने इसका बिल का समर्चन किया है ले लद्दाक वाले लड़के एमपी ने बहुत अच्छा एकदम सपोर्टिव बोला है कि ले लद्दाक में कारगील में लड़ाई के लिए होती है कि ले लुटाई होती है अध़ कि ले लुटाई है